अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी fish curry की रेसिपी जिसको हम बनाने वाले हैं। एकदम सिंपल और इजी वे में बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। fish curry बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए 500 ग्राम फ़िश। हमने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और फ़िश की हमने इस, जो स्किन है वो निकलवा दी है। आप चाहें स्किन के साथ भी ले सकते हैं, जैसे भी आप पसंद करते हो। अब इसमें ऐड कर देना है हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून नमक और हल्के हाथों से हमें इसको मिक्स कर लेना है। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो SCRIBE भी ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया था। अब यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड कर देना है हमें हंड्रेड ग्राम मस्टर्ड ऑयल, यानी सरसों का ऑयल लिया है, उसी में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है। ऑयल यहाँ पर गर्म हो चुका था, फिर उसके बाद हमने इसको हल्का सा ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद इसमें ऐड कर देना है वन फोर टी स्पून मेथी दाना, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, ज़रूर ऐड कीजिएगा। मेथी दाना हल्का सा क्रैकल हो गया तो इसमें हमने फ़िश के जो हमने पीसेस में मसाला लगा कर रखा हुआ था वो ऐड कर देने हैं। और देखिए अब एक साइड से हमें दो मिनट फ्राई करना है फ़िश को। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट हो चुके थे एक साइड से, अब दूसरी साइड इसकी चेंज कर देनी है और दूसरी साइड भी हमें दो मिनट इसको फ्राई कर लेना है। तो इस तरह फ्राई करने से फ़िश बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर देखिए फ़िश अच्छे अच्छे से फ्राई हो चुकी है, तो इसको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। अब जो ऑयल है उसी ऑयल में हमें फ़िश का जो करी है वो बनानी है। तो दूसरी कढ़ाई में हम ये ट्रांसफ़र कर लेंगे। और देखिए ऑयल को फिर से हमने गरम कर लिया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसको हमने इस तरह से पेस्ट बना लिया है। अगर आपके पास छोटे प्याज हैं तो दो प्याज ले लीजिएगा और मिक्सी जार में डालकर उसका इस तरह से पेस्ट बना लीजिएगा। अब इसमें ऐड कर देना है एक टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर हमें प्याज और अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से भूनना है, बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। इस तरह से हल्का सा देखिए कलर चेंज हो जाए प्याजों का गोल्डन सा, तब तक हमें भूनना है। अब यहाँ पर अच्छे से कलर चेंज हो गया था, अच्छे से भुन चुके थे। इसमें ऐड कर दिया है वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा। और one and half table spoon, डेढ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और तीन टेबल स्पून यहाँ पर मैं दही ऐड करूँगी। अगर आप दही ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप दो टमाटर को मीडियम साइज़ के लेकर मिक्सी जार में पीस लीजिएगा और इसी टाइम पर दही की जगह ऐड कर दीजिएगा। अब अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है, ये देखिए भून लिया है दही के साथ मसाले को, तो बहुत अच्छे से भुन चुका है। और अब इसमें ऐड करना है मैं नमक, तो यहाँ पर मैं वन टीस्पून नमक ऐड कर दूँगी। और इसके बाद यहाँ पर हमें हाफ़ कप पानी ऐड करना है मसाले को अच्छे से भूनने के लिए, तो हाफ़ कप पानी ऐड कर दिया है। और इसी के साथ ही वन टेबल स्पून कसूरी मेथी ऐड कर देनी है और थोड़ा सा हाथों से रब कर कर डालेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अगर आपने अभी तक INSTAGRAM और FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब 10 मिनट हम यहाँ पर मसाले को भून लेंगे। जितना भी टाइम आपका लग जाए उतने टाइम तक मसाले को अच्छे से भून लीजिएगा। ये देखिए इस तरह से ऑयल सेपरेट होने तक अच्छे से भून लेना है। जितना हम अच्छा मसाला भूनेंगे उतना ही करी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका था, तो अब इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे करी के लिए। आप जैसी भी करी पतली या फिर थोड़ी थिक चाहते हैं तो आ, कम पानी ऐड कीजिएगा और पतली चाहते हैं तो ज़्यादा। यहाँ पर मैंने एक कप किया था तो ये परफेक्ट था। अब फ़िश भी इसमें ऐड कर देनी है, बस हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसको हमें कवर कर देना है और 10 मिनट हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पर पकाएंगे। 10 मिनट पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो 10 मिनट हो चुके थे, ये देखिए लो फ्लेम पर पकते हुए। तो अब खोल लेते हैं और यहाँ पर हमने फ्लेम को बंद कर दिया। और अब ऐड कर देना है हमें हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और 1 हैंडफुल कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर देना है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है बट टेस्ट में इसका मज़ा आने वाला है, आपको बहुत अच्छी बनने वाली है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब यहाँ पर देखिए fish curry बनकर रेडी हो चुकी है, परफेक्ट fish curry है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए मसाले की थिकनेस आप देख सकते हैं बहुत अच्छी आई है और यहाँ पर फ़िश भी बहुत अच्छी बहुत टेस्टी बनी है। तो सभी को बहुत पसंद आएगी जब आप एक बार इसको ट्राई करेंगे और झटपट से बनकर रेडी हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।